हेलो दोस्तों कैसे हूँ आप लोग स्वागत है आपका टॉक विद अब्दूल चैनल पे आज की अपडेट आ रही है आर बी आ की तरफ से बहतरीन अपडेट अनाउंस होई है फ्रेशर्स बिल्कुल अप्लाइ कर सकते हैं पर्मनेंट सरकारी नोकरी है लेटेस्ट जॉब विकिन्स यह है विडियो को एंड तक देखना सारी चीज़े बताऊंगा कैसे अप्लाइ करना है प्रोसेस क्या है सब कुछ इसी विडियो में देखेंगे तो आईए इसी के साथ आज की इस विडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम बात करेंगे eligibility criteria, qualification क्या मांगा हुआ है फिर उसके बाद आपे देखेंगे कि पोस्ट कितनी है, किस तरीके से यहां पर पूरा breakdown किया हुआ है, selection process किस तरीके से होगा, exam pattern क्या रहेगी, salary क्या रहेगी और apply किस तरीके से करना है जितनी maximum details होगी सारी की सारी शेयर करूँगा, तो बस आप से एक ही request है, इस video के अंदर end तक बने रही है, ताकि सब कुछ आपको समझ में है कहां जाके apply करना है, सब कुछ आपको मैं guide कर दूँगा, वैसे एक छोटे से request और भी है, कि वीडियो को like कर दीजे, ताकि कोई भी update आप से miss ना हो अब देखते हैं सबसे पहले post कौन सी है, जैसे कि हम notification open करते हैं, assistant की post है reserve bank के अंदर, और इनों ने जो है, यहाँ पर बताया हुआ है, कि आपने अगर graduation complete कर लिया है, चाहे किसी भी field से आप apply कर सकते हो, जी यहाँ बिलकुल आपने सही सुना, मैं आपको और details दे दूँगा के percentage बगरा क्या मांगे, लेकिन सबसे पहले यहाँ पर जैसे open करते हैं, important dates आती है, यह जो है September 13 से open हो चुका है, last date 4th October है, आपके पास करीब करीब 20 दिन का time दिया हुआ है, यहाँ पर online exam जो इसके होने वाली है, tentative October 21 या 23 इसके बीच में हो जाएगी, और main examination December 2nd में होगी, उसके बाद next process होगी and finally आपका appointment लेटर आ जाएगा, यहाँ पर और बात कर लेते हैं, कि पोस्ट किस तरीके से दी हुई है, इसका पूरा breakdown कैसा है, जैसे हम आते हैं, तो assistant 2023 आपको यहाँ पर लिखावा मिल जाएगा, कुछ resort vacancy है, कुछ PWD है, कुछ ex-servicemen की है, यहाँ प अंदर 58 vacancy है, न्यू दिल्ली के अंदर 28 vacancy है, फिर यहाँ पर चिन्नही के अंदर या गवाहाटी के अंदर 26 से चिन्नही में 13 है, इस तरीके से अलग-अलग जगा पर यहाँ पर vacancy है, और total हम निकालते हैं, तो 450 vacancies total आई हुई है, next आते हैं, age limit पर 20 से 28 years की age limit है, कोई issue न होना चाहिए, चाहे किसी भी field से, और 50 percentage minimum marks इन्होंने मांगे हुए है, अगर आपके पास है, बिल्कुल apply कर सकते हो, कोई issue नहीं आएगा, और यहाँ पे एक और condition add किये, कि मानलो आप गुजरात से apply कर रहे हो, तो आपको वहाँ की local language पढ़ना, लिखना, समझना और बोलना आनी चाहिए, you should be able to read, write, speak and understand the language of the state, आप जहां से भी apply कर रहे हो, खास करके ध्यान रखना मत, या फिर आप जहां पे जाना चाहते हो, तो इस चीज़ का खास ध्यान रखना, apply करने से पहले, next percentage का calculate कैसे किया हुआ है, by 60 percentage का मतलब होता है, 6.75 CGPA, 50 percentage का होता है, 5.75 CGPA, तो य ये खास ध्यान रखना, काफी confusion रहता है, अब आते हैं exam pattern पे, selection process में सबसे पहले preliminary exam आपकी होगी, जिसमें English, numerical ability, reasoning होगा, और अलग-अलग यहां पर timing इन्होंने a lot किया हुआ है, ये same banking exams में सम्में same ही रहता है, तो पहली exam qualifying nature में होगी, और आपको ये crack करना है, इसका main selection से क दिये हुए है, इसमें भी ऐसा है कि आपको यहां पर time दिया हुआ है, अलग-अलग test का अलग-अलग time दिया हुआ है, और total 200 marks, 200 questions, 135 minutes, 2 गंटे, 15 minute की ये exam रहने वाली है, तो अगर आप तयारी करने वाले हो, सोच रहे हो RBI में apply करने के लिए, तो हमने banking का बहुत अच्छा material प्रिपार किया हुए, जिसमें सारे notes आ जाएंगी, सारे subjects भी cover किया हुए है, इस video के description में link मिल जाए कि जिस पर click करके आप जाते हो, तो एक आपको page दिखे का registration करो, and directly जैसे ही आपका payment complete होता है, आपको on the spot हमारे website and app पे access मिल जाएगी, अब यहाँ पे आपके लिए बनाया हुआ है, जरूर से check कर लेना, next आते है, main examination के बाद आपका होगा LPT, जिसके अंदर होगा क्या, कि आपकी language test की जाए, कि, जैसा कि मैंने आपको बताया था, कि आप जहां से भी apply करना चाहते हो, आपको वहाँ पे बोलना लिखना, वहाँ की language आनी चाहिए, जैसे अगर वहाँ की language आती होगी, तो काम बहुत आसानी से हो जाएगा, in fact अगर client के साथ, या consumer के साथ, आपको अगर communicate करना है, तो बहुत आसानी रहेगी, so ये चीज़ को रखा जाता है, तो अगर नहीं आएगी, तो आपको वहीं पे disqualify किया जाएगा, चाहे आपके mains examination में कि 10 times number of vacancies जो होगी न, उतना select किया जाएगा, कहने का मतलब है, साड़े 400 vacancy है, जितने भी prelims में बैठते हैं, मानलो 5000-10,000 बैठते हैं, तो first 4500 candidates को लिया जाएगा, ये tentative बता रहा हूँ क्योंकि category wise ये अलग-अलग भी थोड़ा रहता है, लेकिन 4500 candidates को लिया जाएगा mains के ल तो ये चीज़ जो है, I hope आपको clear हो गए होगी, चाहे कितने भी marks हो, आप ये first 900 या first 4500 में आने चाहिए, अगर आपको next stage पे जाना है, एक और चीज़ LPT mandatory है, language proficiency को यहाँ पे category wise कुछ discount या कुछ भी exception नहीं दिया हुआ है, तो इसका खास ध्यान रखना आपको ये देना रहेगा, उसके बाद आते हैं, तो आपका यहाँ पे LPT के बाद medical fitness होगा, verification of certificates, ये सारे चीज़े होगी, उसके बाद banks अगर satisfy है तो आपकी यहाँ पे merit के अंदर नाम चला जाएगा, merit list बनेगी and finally आपका यहाँ पे selection होगा, so यहाँ पे कुछ इस तरीके से पूरा selection process बनाय होगा है, I hope आपको समझ में आ गया होगा, अगर पसंद आया है, इस तरीके से आपको detail video चाहिए, मुझे comment करके जरूर से बताना, अब बात कर लेते है, salary क्या मिल जाएगी, देखो salary का ऐसा है न, कि आपको basic पे तो यहाँ पे कुछ यहाँ पे 20,708 मिलेगा, आपको लग र balance बगरा सब add करेंगे न, तो यह amount हो जाता है, 47,849, यह मैं नहीं कह रहा हूँ, यह खुद RBI का notification कह रहा है, screenshot में आपको देख रहा होगा, यहाँ पे मैंने mark भी किया हुआ है, और pay scale भी कुछ इस तरीके से दिया हुआ है, जैसे कि शुडवात में 20,700 होगा, फिर हर एक सा बारा सो बारा सो बड़ेगा, तीन साल के लिए, यह आप देख पा रहे होंगे, इस तरीके से पूरा जो है, आप समझ सकते हो, नेक्स आते हैं, फीज, जी हाँ, application फीज यहाँ पे इन्होंने रखी हुई है, SCST वालों के लिए सिफ 50 रुपे प्लस GST है, जनरल OBC EWS के तो apply करने की जो date है, वो आपके सारे conditions, 1st September तक यहाँ पे implement होते, age हो गया, qualification हो गया, आपको जाना है यह वाले link पे, यह link जो है, इन्होंने notification में website नहीं mention किये, लेकिन मैं आपको link दे दूँगा, इस video के description में, जैसे link पे जाओगे, new registration पे click करना है, और registration को start कर देना है, जै यह चीज़ आपको clear हो गई होगी, आपका registration जैसे complete होगा, सारी चीज़ आपको यहाँ पे बताई जाएगी, admit card वगरा किस तरीके से मिलेगा, सब कुछ इन्होंने mention किया हुआ है, आप यहाँ पे इनको contact भी कर सकते हो, जवाब वगरा मिल जाएगा, RBA की official website पे जाके ही जैपूर्स ले सकते हो, हिंदी सबको आती है, नियो देली में हिंदी है, पटना में भी हिंदी है, हिंदी यहाँ पर mostly common रहता है, Jammu में भी हिंदी है, फिर इस तरीके से चंदिगण में भी हिंदी है, भूपाल में भी हिंदी है, यह common language है, आप इतने जगावपर अप्ला चाहिए कितने इन्होंने दिये हुए है तो काफी अच्छे कासे एड किये हुए है और इससे आईडिया आ जाता है कि स्टेट के इसाप से जो है प्रॉपर है या नहीं तो काफी अच्छा नंबर है आपके लोकेशन के नियर बाय कोई न कोई सेंटर अरहम साब को मिल जाएग सो ये थी पूरी update RBI के तरफ से description में मैंने link दिया है साथ ही साथ notes की भी link दी हुई है आप जरूर से check कर लेना अगर वीडियो पसंद आई है और भी वीडियो चाहिए तो subscribe करके bell icon प्रेस कर भीजिए ताकि कोई भी update मिसता हो that's it for today मिलते नेक्स वीडियो में नेक्स जाब अपडेट में तब तक के लिए good bye take care